हेलो फ्रेंड स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से नमस्त इंगलिस के एप पे और चलिए आज एक बार फिर से बोलकर बातचीत करते हुए अंग्रेजी सीखते हैं तो प्रैक्टिस करते हैं चलिए बातचीत करना पे क्लिक कीजिए डे 29 है आज का टॉपिक क्योंकि डे 28 तक कि सारी वीडियो जो है मैं अल्रडी कवर कर चुका हूं चैनल के प्लेलिस्ट पर आपको मिल जाएंगी डे 29 इस रिलेटीट टू सर्प्राइज पार्टी के वैवस्था ही तू बातचीत होगी मतलब माली जो कोई भी सर्प्राइज पार्टी आप प्लैन कर रहें अपन कीजिए और कोई भी मिलेंगे आपको ए रिश्ब वाट यू दूग दिस वीकेंड इंग्लिस में उन्होंने पूछा तो जवाब इंग्लिस में जाएगा भले ही आपे हिंदी में संटेंस दे रखा आपको बट आपको जवाब देना है तो आप बोले मेरे पास कोई बड़ योजना नहीं है I don't have a big plan I don't have any big plans Saturday is Atul's birthday and we are planning for a surprise party for him अब देखिया अतुल का बड़्डे आगे ना मैंने का था ना कि surprise parties टाइप से जो है plan की जाती है चलिए यह मजयादार लगता है it seems interesting आप बोल सकते हो यह कहां होगा चलिए यहादा सुना इनोंने कोई बात नहीं तो इस टाइप से continue आप कर सकते हो और आपने जो attempt मारा है जो attempt आपने दिया है और जो correct होना चीए था या एक और तरीका हो सकता था बोलने का वो definitely यहादा पे दिया गया है बाके आप लोग भी जो है comment section में comment करते रही है we feel it would be nice to have a party at bizar yes मैं कह रहात आपनी बात complete करता हूं कि आप comment section में भी आपना जो है जवाब लिख सकते हो आपको लगता है कि ने यह वाला तरीका हो सकता था एक करने का तो वो भी आप लिख सकते हो ठीक है है ले आना वहाँ पर ठीक है मैं बहुत उत्साहित हूं क्या तुम कोई और मदद चाहते हो I am very much excited do you want any other help I am very excited any other help you need continue कीजिए coins फिर मिले आपको और आगे बढ़ जाए क्या यह है एक theme party है is it a theme party is it a theme party yes we have bollywood theme party everyone has to dress up like their favorite actors और कौन कौन आ रहे हैं and who all are coming there who else are coming continue कीजिए फिर से आपको coins मिलेंगे दोस्तों only our college friends and few office colleagues लगता है जैसे हमें एक अच्छा समय मिलेगा sorry लगता है जैसे हमें एक अच्छा समय मिलेगा हम पढ़ा था मैंने हमें हैं वहाँ पे लिखा हुआ it seems we would get a good time to spare sounds like we'll have a great time of course so see you on Saturday at 7 p.m. and don't forget to bring a tool along with you जरूर मैं अतुल को अपने साथ लाओंगा उसके बारे में चिंता मत करो definitely I will come up with Arun you don't worry about a tool sure I will get a tool with me don't worry about him तो यहां पर finish कीजिए दोस्तों session end करने के लिए और completely अगर end करना है तो यहां पर click करना पड़ेगा आपको अगर आपको लगता है कि कुछ कमी रहे गई थी somewhere you are still you know stuck in and you need to practice it again so definitely do it if you want to go to the next conversation the next day the next topic then definitely you can go to the next conversation it's fine right तो मिलेंगे दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियो में तो जाते जाते वीडियो को लाइक कीजिए का शेयर कीजिए का सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को और हां आपको लगता है कि किसी संटेंस को किसी और तरीकी से ट्रांसलेट किया जा सकता था तो कॉमेंट बॉक्स में आप जो है कॉमेंट लिख सकते हो डेफिनेटली हम सभी पढ़ना चाहेंगे साथी साथ अलिमिटिड अकाउंट में ही ये फीचर उप लब्द है जहापे आप बोलकर प्रैक्टिस करके जो है अंग्रेजी सीख सकते हो तो do not forget to join our unlimited account बाकि हसते रिए खिल खिलाते रिए मिलेंगे नेक्स वीडियो में अभी कलिए बस इतना ही धन्वाद दोस्तों थैंक्यू